बॉलिवुट अक्टर्स कंगना रनौत हमेशा ही अपने बोल्ड बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में छाइड़ाती है कंगना ने एक बाचीत के दोरान रिलेशन्शिप से जुड़े एक सवाल पर कहा कि लोगों को एक से जादा सेक्स पार्टनर नहीं रखने चाहिए और टीनेजर्स को सेफ सेक्स पर फोकस करना चाहिए कंगना रनौत ने कहा सेक्स हर किसी की जंदगी का एहम हिस्सा है लेकिन जब भी आपको सेक्स की जरुवत मैसूस हो तो आपको करना चाहिए इससे औप्ज़स्ट होने की जरुवत नहीं है जादतर लोगों के माता पिता ये सोचते हैं कि हमारी पवित्र किताबें हमें सेक्स की अनुमती नहीं देती है। हाला कि ऐसा नहीं है। ब्रह्मचारी लोग अपनी सेक्शुल एनर्जी को किसी दूसरी उर्जा में बदलने के तरीके अर्थ इस्तमाल करते हैं। कंगना ने आगे कहा, माता-पिता को इस बात के साथ कमफर्टीबल होना चाहिए कि उनके बच्चों के सेक्शुल पार्टनर है। उन्हें इस बात की जिम्मदारी लेनी चाहिए कि बच्चे संतुलित सेक्स करें और प्रोटेक्शन का इस्तमाल करें। पार्टनर्स बदलना ठीक नहीं है, यह आपके सिस्टम को बिगार देगा। पार्टनर नहीं बदलने को लेकर एक बहुत गहरा विज्ञान है जो यह बताता है कि इसके कितने घातक परिनाम होते हैं। तो देखा आपने, कंगना ने सेक्स को लेकर नसीहत डेडाली है। खर कंगना की यह नसीहत उन्हें किसी परिशानी में न डाल दे और वो इसे लेकर ट्रॉल न हो जाएं। बात करें के वर्क फ्रंट की तो कंगना जल्दी अश्वनी अयतिवारी की फिल्म पंगा में नजर आने वाली है। इसके अलावा वो अगले साल दिवाली के मौके पर फिल्म धाकर लेकर आएंगी। वैसे आप कंगना की इस नसीहत से कितने सहमत हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं।